नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल VASTU GURU में। आज के episode में मैं प्रातःकालीन स्मरणीय श्लोक के बारे में बताने जा रहा हूं। इस श्लोक को अवश्य सुने और प्रातःकाल इन श्लोकों का पाठ अवश्य करें, जिससे ईश्वर की कृपा आप पर सदैव बरसती रहे। प्रातः स्मरणीय श्लोकों का प्रातःकाल पाठ करने से बहुत कल्याण होता है। जैसे दिन अच्छा बीतता है, दुःस्वप्न, कलिदोष, शत्रु, पाप और भव के भय का नाश होता है, विष का भय नहीं होता, धर्म की वृद्धि होती है, अज्ञानी को ज्ञान प्राप्त होता है, रोग नहीं होता, पूरी आयु मिलती है, विजय प्राप्त होती है, निर्धन धनी होता है, भूख प्यास और काम की बाधा नहीं होती तथा सभी बाधाओं से छुटकारा मिलता है। निष्काम भगवत सेवा करने वाले भक्तों को भी इन श्लोक का पाठ अवश्य करना चाहिए। आज के episode में मैं प्रकृति स्मरण का मंत्र आपको बताने जा रहा हूँ, साथ ही प्रकृति स्मरण मंत्र का अर्थ भी आपको बताऊंगा। श्लोक को सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें एवं बेल आइकॉन जरूर दबाइए, जिससे आने वाले episode की पहली सूचना आपको मिल सके। जिस प्रकृति की गोद में हम सदैव रहते हैं, उस प्रकृति का स्मरण इस श्लोक से करके प्रकृति को प्रणाम करें। प्रकृति स्मरण श्लोक इस प्रकार से है, इसे ध्यान से सुनें। पृथ्वी सगंधा सरसास्तथापः स्पर्शी च वायुर्ज्वलितं च तेजः नभः सशब्दं महता सहैव कुर्वन्तु सर्वे मम सुप्रभातम्। एक बार पुनः सुने। पृथ्वी सगंधा सरसास्तथापः स्पर्शी च वायुर्ज्वलितं च तेजः नभः सशब्दं महता सहैव कुर्वन्तु सर्वे मम सुप्रभातम्। अर्थात गंधयुक्त पृथ्वी, रसयुक्त जल, स्पर्शयुक्त वायु, प्रज्वलित तेज, शब्द सहित आकाश तथा महत्तत्व, ये सभी मेरे प्रातःकाल को स्मरण करें। ये सभी मेरे प्रातःकाल को मंगलमय करें। इत्थं प्रभाते परमं पवित्रं पठेत् स्मरेद्वा शृणुयाच्च भक्त्या दुःस्वप्ननाशः सुप्रभातं भवेच्च नित्यं भगवत्प्रसादात्। एक बार पुनः सुने। इत्थं प्रभाते परमं पवित्रं पठेत् स्मरेद्वा शृणुयाच्च भक्त्या दुःस्वप्ननाशसिस्त्वः सुप्रभातं भवेच्च नित्यं भगवत्प्रसादात्। इस प्रकार इन प्रातः स्मरणीय परम पवित्र श्लोकों का जो मनुष्य भक्तिपूर्वक प्रातः काल पाठ करता है, स्मरण करता है अथवा सुनता है, भगवत दया से उसके दुःस्वप्नों का नाश हो जाता है और उसका प्रभात मंगलमय होता है। अतः इन मंत्रों का पाठ प्रातःकाल अवश्य करें और अपने दिन को मंगलमय बनाएं। आपको आज का एपिसोड कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बतलाइएगा। यदि आप वास्तुशास्त्र से संबंधित किसी भी शंका का समाधान करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपॉइंटमेंट लेकर के आप संपर्क भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में नई जानकारी के साथ। देखते रहिए आपका अपना चैनल VASTU GURU. नमस्कार।